हेलो एवरीवन, आज के इस क्लास में हम लोग THERMODYNAMICS का नेक्स्ट टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे, वो है हमारा सेकेंड लॉ ऑफ THERMODYNAMICS। इससे पहले के क्लास में हम लोग फर्स्ट लॉ ऑफ THERMODYNAMICS के बारे में पढ़े थे, जिसमें हम लोग देखे थे कि फर्स्ट लॉ ऑफ THERMODYNAMICS जो कहता है कि कोई भी एक साइक्लिक प्रोसेस के लिए, जैसे सपोज कि ये हमारा एक साइक्लिक प्रोसेस है, वन से टू और टू से फिर वापस वन, है ना। साइक्लिक प्रोसेस हो गया कि प्रोसेस कहलाता है कि change of states, a series of change of states जो होती है वो एक प्रोसेस होता है, है ना। और जब फाइनल और इनिशियल पॉइंट सेम पे आके मीट करता है सेम पॉइंट पर, तो ये एक साइकिल हो गया। तो according to the first law जो है वो हमारा कहता है कि अगर कोई हमारा साइक्लिक प्रोसेस, अ, अगर हो रहा है तो उसमें उस प्रोसेस में जो हमारा वर्क डन है ऑन द सिस्टम वो बराबर होगा heat energy removed from the system, है ना। यानी कि साइक्लिक इंटीग्रल ऑफ नेटवर्क जो होगा वो हमारा cyclic integral of heat energy जो इस सिस्टम से रिमूव किया गया है। तो ये हमारा जो है तो फर्स्ट लॉ ऑफ THERMODYNAMICS कहता है। साथ ही जो है हम लोग और क्या पढ़े थे कि फर्स्ट लॉ ऑफ THERMODYNAMICS को हम लोग, अ, एनर्जी कंजर्वेशन, यानी कि फर्स्ट लॉ ऑफ THERMODYNAMICS जो है वो एज ए एनर्जी कंजर्वेशन पर बेस्ड है, है ना। यानी कि इसका कहने का मतलब ये हो गया कि कोई भी अगर प्रोसेस होता है, थर्मोडायनेमिक प्रोसेस होता है, या हमारा सिस्टम जो है के अंदर कोई चेंज ऑफ स्टेट्स अगर होता है तो उसका जो नेट एनर्जी है वो कंजर्व रहता है, ऐसा फर्स्ट लॉ ऑफ THERMODYNAMICS कहता है। बट यहाँ पर फर्स्ट लॉ ऑफ THERMODYNAMICS हमारा ये एक्सप्लेन नहीं करता है कि जो ये जो प्रोसेस है वो प्रोसेस हमारा फिजिबल है या नहीं है, है ना। फिजिबल कहने का मतलब कि ये प्रोसेस हो सकता है या नहीं हो सकता है, अ, इसके प्रोबेबिलिटी के बारे में ऐसा कुछ इस, इससे हमको नहीं मिलता है, है ना। यानी कि जैसे कि हम एक अगर सिंपल सा एक अगर हम लोग मेटेलिक रॉड लें यहाँ पर, है ना, और उसका एक एंड को अगर हम लोग हीट करें, जैसे कि यहाँ पर हमारा इसका टेम्परेचर मान लेते हैं कि टी टू है इस पॉइंट का, सॉरी टी वन है, और इस पॉइंट का टेम्परेचर हमारा टी टू है, है ना। अगर T one greater than T two है तो एज ए हम नेचुरल प्रोसेस हम जानते हैं कि हीट जो है वो हमारा क्या होता है।
हमेशा high temperature to low temperature की ओर ये फ्लो करेगा। इसका मतलब हो गया कि इसमें अगर ये रॉड एक कंडक्टर मीडियम है, मेटेलिक रॉड है, तो हीट करंट जो है यहाँ से इस एंड से दूसरे एंड की ओर क्या करेगा, फ्लो करेगा। इस प्रोसेस को हम लोग एज ए कहते हैं spontaneous, spon S P O N T A N E O U S, spontaneous process. Spontaneous process जो है तो हमेशा वन डायरेक्शन में होता है। वन डायरेक्शन मतलब हो गया कि ये एक ही डायरेक्शन में परफॉर्म होता है। अगर इसको हम रिवर्स करेंगे तो ये पॉसिबल नहीं होता, वो नॉन स्पॉन्टेनियस होता है। जैसे कि एग्जांपल हो गया कि जो हमारा अगर वाटर का जो फ्लो है, वाटर का फ्लो हमेशा हाई हेड से हाई हेड से लो हेड की तरफ इसकी फ्लो होगा। सिमिलरली इलेक्ट्रिक करंट भी अगर वोल्टेज का पोटेंशियल डिफरेंस है तो high potential to low potential current की फ्लो होगी। हीट का फ्लो कैसे होगा, तो high temperature to low temperature body हमेशा हीट करंट का फ्लो होगा। तो ये सब एक क्या है, स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। तो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। बट अगर हम इस thermodyn first law of thermodynamics से अगर हम इसको रिलेट करें तो, तो जैसे कि ये एक एनर्जी कंजर्वेशन है, इसका मतलब ये हो गया कि स्वाभाविक है कि यहाँ से हीट निकल के दूसरा एंड की तरफ जा रहा है, पहला वन पॉइंट से टू पॉइंट की ओर जा रहा है, तो ये जो पहला पॉइंट होगा वो धीरे धीरे कूल होगा, और चूंकि हीट यहाँ पर, क्योंकि इस पॉइंट से हीट का लूज हो रहा है और ये दूसरा पॉइंट है जो हीट को गेन कर रहा है, तो ये धीरे धीरे जो है तो इसकी टेम्परेचर राइज करेगा, यानी टी टू की मान जो है वो बढ़ेगा, है ना। ये हीट होगा और ये कूल होगा, है ना। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि अगर हम फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics के नज़र से हम देखें तो इसका कहने का मतलब ये हो गया कि अगर यहाँ पर ये पॉइंट अगर हमारा कोई टी टेम्परेचर से कूल होता है तो यहाँ पर जो दूसरा एंड पॉइंट है ये सेम टेम्परेचर से ये हीट होना चाहिए। ठीक है, फिर से बोलते हैं कि फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics के आधार पर अगर हम लोग इस जो रॉड है इस रॉड में हम हीट करंट को एब्जॉर्ब करेंगे तो हम देखेंगे कि अगर कोई ये इंड हमारा चूंकि यहाँ से हीट का लॉस हो रहा है तो ये अगर टी टेम्परेचर से कम हो रहा है, ये ठंडा हो रहा है, तो एट द सेम टाइम ये इंड जो है वो टी टेम्परेचर से बढ़ जाना चाहिए, तब जाकर के हम बोलेंगे कि नेट एनर्जी जो है तो इस फ्लो में, हीट के फ्लो में वो क्या है, कंजर्व है। लेकिन हम एज ए प्रैक्टिकल रूप में अगर हम जब जाते हैं तो ऐसा नहीं होता है।
तो फिर क्यों नहीं हुआ? तो क्यों नहीं हुआ, इसी चीज को हमको एक्सप्लेन करता है ये सेकेंड लॉ ऑफ THERMODYNAMICS. क्यों होता है, कौन सा प्रोसेस हमारा फिजिबल है या नहीं है, किसकी प्रोबेबिलिटी किधर की ओर है, है ना, क्या एनर्जी का डिग्रेडेशन होता है या नहीं होता है। अगर मान लीजिए कि यहाँ पर कूल हो रहा है और उतना हीट से यहाँ पर हीट ये इंड हीट नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब है कि बीच में कहीं ना कहीं एनर्जी का क्या हो रहा है, डिग्रेडेशन हो रहा है, या एनर्जी कहीं ना कहीं हमारा बीच से लॉस्ट हो रहा है। तो इस चीज को भी एक्सप्लेन कौन करता है, ये हमारा सेकेंड लॉ ऑफ THERMODYNAMICS ही करता है, है ना। तो इसका सीधा सा मतलब होता है कि जो फर्स्ट लॉ ऑफ THERMODYNAMICS है ये हमारा सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटी बेस्ड होता है। ये क्या होता है, क्वांटिटी बेस्ड होता है, डज नॉट एक्सप्लेन क्वालिटी। ये क्वालिटी को एक्सप्लेन नहीं करता है, है ना, कि किस एनर्जी के पास क्या क्वालिटी है, उसकी क्या डिग्रेडेशन रेट है, किस तरह से वो लॉस हो रहा है, किस तरह से हम उसकी क्या क्वालिटी है जिसकी हम यूटिलाइजेशन कितनी मैक्सिमम कर सकते हैं, ये सब कुछ भी एक्सप्लेन जो है सो ये फर्स्ट लॉ ऑफ टीडी नहीं करता है। ये सब हमको जो क्वालिटी बेस्ड एनर्जी है, क्वालिटी बेस्ड एनर्जी, ये हमको किससे पता चलता है, तो वो हमको सेकेंड लॉ ऑफ THERMODYNAMICS से पता चलता है कि इन, कोई भी एनर्जी अगर हमारा स्टोर्ड है, सपोज कि हम बैटरी को ही अगर हम चार्ज किए हैं तो उसमें हमारा पोटेंशियल एनर्जी स्टोर्ड है, तो उसकी क्या क्वालिटी है, या कोई कहीं पर भी एक हमारा हीट रिजर्वायर है, ये हमारा कोई अगर हीट रिजर्वायर है तो ये रिजर्वायर के पास क्या क्वालिटी है, इसके पास किस तरह की एनर्जी की क्वालिटी है, ये सब हमें किससे मिलता है, सेकेंड लॉ ऑफ THERMODYNAMICS से प्रोसेस से मिलता है। तो सेकेंड लॉ जो है वो हमारा क्वालिटी और डिग्री ऑफ डिग्रेडेशन, इसमें हमारा हम बोलेंगे कि quality plus degree of degradation. Degradation मतलब होता है कि जब हम लोग आगे पढ़ेंगे तो दे-, देखेंगे कि एनर्जी जो है तो हमेशा वो डिग्रेड करता है, मतलब डिग्रेड मतलब हो गया कि उसकी जो क्वालिटी होती है वो लॉस्ट होता है। जैसे सपोज कि अगर हम कोई एक बैटरी लेते हैं और इसको हम लोग फुल चार्ज कर देते हैं, ठीक है, और इस चार्ज बैटरी को हम अभी चार्ज किए और अभी का अभी इसका हम यूज कर लेते हैं, और एक सिमिलर टाइप का बैटरी है और उसका वो उसको भी सेम हम चार्ज किए, बट इसका यूज जो है सो हम कुछ दिन कुछ समय लेते हैं, ये लॉन्ग टाइम के बाद हम इसका क्या करते हैं, यूज करते हैं। तो तो देखेंगे कि दोनों में फर्क साफ है कि दोनों का जो हम एनर्जी की क्वालिटी होगी वो एक जैसा नहीं होगा। जो अभी हमने चार्ज किया सेम पोटेंशियल से दोनों को और उसको हम अभी यूज किए तो ये काफी हमको बेहतर, जो भी हम इसके साथ डिवाइस लगाए वो काफी बेहतर परफॉर्म किया। लेकिन इसी बैटरी को अगर हम लोग चार्ज करके कुछ दिन ऐसे ही छोड़ देंगे तो ये जो पोटेंशियल एनर्जी जो इसमें स्टोर हुआ है वो उसकी क्वालिटी लॉन्ग टाइम के बाद अब वैसी नहीं रहेगी। मतलब अब इसके साथ अगर हम किसी डिवाइस को हम ऐड कर रहे हैं, इलेक्ट्रिकल डिवाइस को, तो वो इसके जैसा वर्क नहीं करेगा, है ना। इवन कि आफ्टर लॉन्ग टाइम अगर ज़्यादा छोड़ देंगे तो ये पूरा का पूरा बार हमको डिस्चार्ज बैटरी मिलेगा। तो आखिर एनर्जी गया कहाँ, हम इसका यूज किए नहीं लेकिन फिर भी ये डिस्चार्ज हो गया। तो कहने का मतलब इसकी क्वालिटी में डिग्रेड हुआ, एनर्जी लगातार इसका डिग्रेडेशन हो गया, है ना। और वो अगर काफी छोड़ देते हैं तो वो इवन लॉस्ट भी हो जाता है। तो ये है हमारा फर्स्ट लॉ और सेकेंड लॉ के बीच का जो डिफरेंस हम बोल सकते हैं कि फर्स्ट लॉ जहां हमारा एनर्जी कंजर्वेशन पे बेस्ड होता है, वही सेकेंड लॉ जो है वो हमें बताता है कि कोई प्रोसेस फिजिबल है या नहीं, उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है, उसका मतलब प्रोसेस होने की प्रोबेबिलिटी क्या है, क्या डायरेक्शन है उसका, किधर से किधर की ओर एनर्जी हमारा फ्लो करेगा। मतलब एज ए ये हमको डायरेक्शन भी प्रोवाइड करता है किससे, सेकेंड लॉ ऑफ THERMODYNAMICS ने हमको हीट एनर्जी का या को जो एनर्जी फ्लो है, यहाँ हम लोग THERMODYNAMICS है तो हीट एनर्जी की ही बात करेंगे, तो हीट एनर्जी के फ्लो का जो डायरेक्शन है उसको भी ये सेकंड लॉ ऑफ THERMODYNAMICS से ही पता चलता है। साथ ही जो है जो एनर्जी का ट्रांसफॉर्मेशन है उसकी जो क्वालिटी है एनर्जी की, है ना, वो भी हमें सेकेंड लॉ ऑफ THERMODYNAMICS से पता चलेगा। और साथ ही degree of degradation, degree of degradation कोई कितना जल्दी डिग्रेड कर रहा है, कोई कितना लॉन्ग टाइम डिग्रेड कर रहा है, या कोई किस तरह से डिग्रेड कर रहा है, ये सब की सब जानकारी हमें सेकेंड लॉ ऑफ THERMODYNAMICS से मिलेगी। एज ए हम इसको एज ए कहें तो ये ही हमारा ऐसा लॉ है जिसके ऊपर हमारा जनरली जो प्रैक्टिकल डिवाइस सब है वो हमारा वर्क करता है, या हम कहें तो जो हमारा हीट फ्लो है जो रियली में फ्लो होता है वो भी हमारा as a second law of THERMODYNAMICS पर बेस्ड होता है। फर्स्ट लॉ तो एक आइडियली रूप शो करता है, बट सेकेंड लॉ थोड़ा सा प्रैक्टिकली रूप को शो करता है। ठीक है, अब हम लोग चलते हैं सेकेंड लॉ ऑफ THERMODYNAMICS में एक इम्पोर्टेंट एक्सपेरिमेंट के ऊपर जो जाना जाता है जूल्स एक्सपेरिमेंट।
जूल एक्सपेरिमेंट्स। अब देखो जूल एक्सपेरिमेंट्स किया, वो क्या किया कि सबसे पहले किसी एक को सिस्टम लिया, है ना, और सिस्टम में वो क्या किया कि इसमें हमारा वर्क एनर्जी का ट्रांसफॉर्मेशन किया, वर्क एनर्जी को यहाँ से ट्रांसफर किया ये, ठीक है। जैसे वन कोई प्रोसेस वन से टू है और टू से वन है, है ना। तो कन्वर्सन, अगर हम वर्क एनर्जी को कन्वर्ट करें, यानी कि according to the Joule's law, अगर हम लोग किसी सिस्टम में क्या करते हैं, वर्क ट्रांसफर करते हैं, यानी कि ये इसमें हम लोग क्या करते हैं, वर्क ट्रांसफर करते हैं, और इसको फाइनली हम लोग कन्वर्ट करते हैं हम लोग हीट ट्रांसफर में, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू जूल एक्सपेरिमेंट देखा कि ये जो हमारा वर्क का ट्रांसफर है वो जैसे ही हमारा सिस्टम में जाता है वो हमारा एज ए एक इंटरनल इंटरनल एनर्जी में वो कन्वर्ट करता है, और फिर ये इंटरनल एनर्जी फर्दर हमारा हीट एनर्जी में या हीट ट्रांसफर में वो कन्वर्ट करता है। तो देखा क्या कि जो अमाउंट है वर्क ट्रांसफर का जो क्वांटिटी है, है ना, वो वर्क को कंप्लीटली कन्वर्ट किया जा सकता है। जैसे अगर हम वन से टू प्रोसेस को अगर हम वर्क ट्रांसफर लें तो ये हमारा Q2 से वन, ये हमारा हीट ट्रांसफर के क्या होगा, ये बराबर होगा। मतलब वर्क ट्रांसफर को 100% कन्वर्ट किया जा सकता है हीट ट्रांसफर में, ठीक है। इसीलिए वर्क ट्रांसफर को हाई ग्रेड ऑफ एनर्जी कहा जाता है, इसको कहा जाता है हाई ग्रेड ऑफ एनर्जी। वहीं पर हीट ट्रांसफर को लो ग्रेड ऑफ एनर्जी कहा जाता है, ठीक है। तो यही हमारा फिर सिस्टम है, और कोई प्रोसेस वन से टू, टू से वन है ना हो रहा है। अगर हम इसमें अगर हीट की ट्रांसफर करें और यहाँ से हम लोग वर्क ट्रांसफर करें, यानी कि कोई एक हीट जो सिस्टम में जा रहा है और ये हीट हमारा कन्वर्ट होके वर्क के रूप में बाहर आ रहा है, तब उन्होंने देखा क्या कि जो यहाँ पर क्वांटिटी है, यानी कि जो हमको वर्क ट्रांसफर जैसे यहाँ टू से वन मिल रहा है और यहाँ वन से टू हीट ट्रांसफर है, तो क्यू जो टू, डब्ल्यू जो टू से वन यानी कि वर्क जो ट्रांसफर है वो हमको कम मिल रहा है हीट ट्रांसफर से। अब देखो हमने कुछ अमाउंट ऑफ हीट सिस्टम में ट्रांसफर किया, ये सिस्टम उस हीट को वर्क के रूप में ट्रांसफर किया, तो जब हम दोनों का जो क्वांटिटी है जब हम उसको हम देखें तो देखें क्या कि जो वर्क ट्रांसफर का क्वांटिटी है वो हमारा हीट ट्रांसफर के क्वांटिटी से कम है।
तो इसका मतलब ये है कि हमने जब इसको हीट दिया और इसको ये वर्क में कन्वर्ट किया और वो उसकी अमाउंट कम हो गई तो इसका मतलब कहीं ना कहीं यहाँ से कुछ ना कुछ ये हीट जो है तो वो बाहर रिजेक्ट हुआ या कहीं और चला गया, है ना। तो इसीलिए हम यहाँ पर कह सकते हैं कि वर्क को कंप्लीटली हीट एनर्जी में हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं, बट हीट एनर्जी को हम लोग कंप्लीटली वर्क में ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं। क्यू जो होगा वो ऑलवेज ग्रेटर देन वर्क होगा, यानी हीट ट्रांसफर हमेशा वर्क ट्रांसफर से वैल्यू से मोर होगा। तो ये हमारा पता चला कि इसमें, तो ये हमारा जूल्स के एक्सपेरिमेंट्स में, ठीक है। तो इसको हम लोग जैसे कि फर्दर अगर हम लोग कोई एक साइकिल के रूप में लें कि जिसमें डिफरेंट प्रोसेस हो रहा है, जैसे ये हमारा वन से टू है, प्रोसेस वन से टू हुआ है, टू से थ्री हुआ है, थ्री से फोर हुआ है और फोर से फिर वापस वन हुआ है। ये क्या बन गया, एक हमारा साइकिल बन गया, है ना। तो अब ये साइकिल बन गया, तो तो यहाँ पर हम मानते हैं कि ये क्यू वन से टू प्रोसेस जिसमें हमने हीट को ट्रांसफर किया, टू से थ्री प्रोसेस ऐसा हुआ जिससे हमको वर्क मिला, वर्क का ट्रांसफर हुआ, थ्री से फोर जो है ये हमारा आ, कुछ हीट का रिजेक्शन हुआ या फिर कुछ हीट आउट हुआ, और फोर से वन जिसको हम लोग फिर वापस वर्क ट्रांसफर किए, है ना। तो ये एक साइकिल है। तो Q one two heat supply to the system, W two three work done by the system, Q three four हो गया क्या, heat rejected from the system, और डब्ल्यू फोर वन हो गया work done upon the system. ठीक है, ये वर्क हम किए तब जाकर के ये फोर से फिर वापस वन पे गया। तो यहाँ पर हम लोग अगर हम लोग नेट वर्क देखें, net work done in cycle, cycle में नेट वर्क डन अगर हम लोग देखते हैं तो डब्ल्यू टू थ्री ये जो हमको बाय द सिस्टम हो रहा है वर्क तो पॉजिटिव लेंगे, अब माइनस हो जाएगा W four one on the system है तो ये निगेटिव में आएगा, तो नेट वर्क डन क्या होगा, W two three minus W four one. Similarly जब हम इसकी क्वांटिटी को हम देखते हैं, इसका जो वैल्यू आता है डब्ल्यू नेट, वो हम देखते हैं क्या है कि ये हमको लेस देन आता है क्यू वन टू में, ये जूल्स एक्सपेरिमेंट में ऐसा आया, तो ये क्यू वन टू से ये क्या हो गया, कम हो गया। तो इसका मतलब हो गया कि some heat must be rejected, some heat must be rejected, है ना। तो ये यहाँ पर कुछ ये जो हीट रिजेक्टेड है ये क्या है, क्यू थ्री फोर। मतलब हो गया कि कोई भी अगर हम सिस्टम में देख रहे हैं बार बार वो एक्सपेरिमेंट करके जूल ने देखा तो वो देखा कि कभी भी हमारा जो है हीट, टोटल हीट हमारा टोटल वर्क में ट्रांसफर नहीं हो रहा है, ठीक है। हालाँकि टोटल वर्क टोटल हीट में ट्रांसफर हो जा रहा है, है ना, लेकिन टोटल हीट जो है वो टोटल वर्क में ट्रांसफर नहीं हो पा रहा है, यानी कि कुछ ना कुछ हीट का हमें लगातार क्या हो रहा है, रिजेक्शन मिल रहा है, है ना। तो इस, इससे पता चला कि हमें ये कुछ ना कुछ हीट जो है यहाँ से क्या होगा, रिजेक्ट होगा ही, ठीक है। तो इस चीज को फिर फर्दर हम लोग जो है तो यहाँ पर KELVIN PLANCK STATEMENT, जो कि एक thermo second law of thermodynamics का स्टेटमेंट माना जाता है, Kelvin Planck statement of second law, इसी को हम लोग सेकेंड लॉ ऑफ thermodynamics भी कहते हैं। तो इन्होंने ही same as a Joule experiment के बेस पर आधारित इन्होंने क्या स्टेटमेंट दिया कि it is impossible for a heat engine, कोई भी हीट इंजन जो होता है, हीट इंजन किसको कहते हैं, तो ऐसा इंजन, ऐसा डिवाइस जो हीट को कन्वर्ट करे किसमें, वर्क में। हीट को जो वर्क में कन्वर्ट करने वाला डिवाइस है उसको हम लोग हीट इंजन कहते हैं। तो इसके स्टेटमेंट के आधार पर कि ऐसा हीट इंजन बनाना इम्पॉसिबल है जो हमारा नेट वर्क प्रोड्यूस करे इन ए कंप्लीट साइकिल, यानी कि एक कंप्लीट साइकिल में हमको नेट हीट वर्क प्रोड्यूस करे। जैसा कि अभी हमने बताया कि क्यू का कंप्लीट कन्वर्सन वर्क में हो जाए, यानी कि चूँकि हीट इंजन ऐसा डिवाइस है जो हीट को ट्रांसफॉर्म कर रहा है वर्क में, तो जितना अमाउंट ऑफ हीट ये हीट इंजन ले रहा है उतना ही अमाउंट ऑफ हीट ये वर्क में कन्वर्ट कर दे, ऐसा करना क्या है, इम्पॉसिबल है, संभव नहीं है, है ना। इसका मतलब हो गया कि कुछ ना कुछ heat must be rejected, some heat must be rejected. अगर ऐसा होता है कि हीट कंप्लीट कन्वर्ट होगा वर्क में, तब वो हमको एक सिंगल फिक्स टेम्परेचर, जैसे कि हमको एक थर्मल रिजर्वायर है, ये क्या है, थर्मल रिजर्वायर।
थर्मल रिजर्वायर किसको कहते हैं? रिजर्वायर का डिफिनीशन होता है कि कोई भी एक हाइपोथेटिकल बॉडी जहाँ से जिसके पास लार्ज थर्मल एनर्जी कैपेसिटी हो, जिसके पास काफी क्वांटिटी में हीट थर्मल एनर्जी का कैपेसिटी हो, इसमें से हम थोड़ा बहुत यहाँ से हीट अगर हम निकाल भी लेंगे तो इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे अगर हम लोग बात करें कि सी है, सी में क्या है, वाटर है, वाटर का वहाँ पर काफी भंडार है, उसमें से अगर हम लोग एक बाल्टी यहाँ पर पानी निकाल लें सी में से तो सी को कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तो सी को हम लोग एज ए कहेंगे ये एक वाटर रिजर्वायर है। उसी नदी हो गया, तालाब हो गया, ये सब क्या है, एक तरह का वाटर रिजर्वायर है, जहाँ से हम काफी अमाउंट ऑफ वाटर निकाल लेंगे तब भी उससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये एक थर, उसी तरह थर्मल रिजर्वायर मतलब एक हीट, ऐसा रिजर्वायर जिसमें हीट एनर्जी का स्टोरेज हो, जहाँ से हीट एनर्जी को लगातार हम प्राप्त कर सकते हैं, तो वो थर्मल रिजर्वायर। थर्मल रिजर्वायर दो टाइप्स में होता है, एक होता है सोर्स और दूसरा होता है सिंक। सोर्स हम लोग कहते हैं कि जिस रिजर्वायर से हम लोग हीट एनर्जी को लेते हैं, मतलब जिस रिजर्वायर से हीट एनर्जी को हम निकालते हैं वो हमारा कहलाता है सोर्स। और ऐसा थर्मल रिजर्वायर जिसमें हम लोग हीट एनर्जी को और वापस भेजते हैं फाइनली, ये हमारा होता है सिंक, है ना। जैसे हम लोग का नाला का पानी जो है सो बहते हुए यहाँ पर कोई एक तालाब में जाके जमा हो रहा है, तो तालाब इज ए सिंक, ठीक है, ये हमारा सिंक हो गया। और ये नाला में जैसे हम हमारे घर का पानी इसमें आ रहा है, है ना, कोई जो है सो इसमें पानी डाल रहा है, इंडस्ट्री का पानी जा रहा है, तो ये सब सोर्स है जिससे ये इसमें वाटर आ रहा है और फाइनली ये जा करके एक और तालाब में जमा हो रहा है, तो ये उसका सिंक है। सिमिलरली जहाँ से हम हीट एनर्जी निकाल रहे हैं ये हमारा सोर्स हो जाएगा, और जिसमें हीट एनर्जी हमारा रिजेक्ट होके आएगा वो हमारा सिंक कहलाएगा। तो ये सोर्स और सिंक दो थर्मल रिजर्वायर होता है। तो KELVIN PLANCK STATEMENT के आधार पर कि ऐसा हीट इंजन बनाना इम्पॉसिबल है जो जो नेट वर्क प्रोड्यूस करे इन ए कंप्लीट साइकिल, है ना, if it exchange heat only with bodies at a single fixed temperature. मतलब कोई बॉडीज है यहाँ पर सिंगल फिक्स्ड टेम्परेचर, जैसे टी वन इसका टेम्परेचर है, यहाँ से कोई हीट, अगर कोई यहाँ पर एक हीट इंजन है जो अपना हीट ले रहा है इस थर्मल रिजर्वायर से, और ये हीट इंजन क्या कर दे कि यहाँ पर हमको कंप्लीट वर्क में कन्वर्ट कर दे, यानी कि सिंक में, सिंक में ये हमारा टी टू टेम्परेचर जो सिंक है ये सोर्स है।
तो सिंक में बिल्कुल भी हीट रिजेक्ट ही ना करे, यानी टोटल का टोटल यहाँ पर हीट कन्वर्ट कर दिया वर्क में, तो ऐसा हीट इंजन बनाना इम्पॉसिबल है। ऐसा हमको KELVIN PLANCK STATEMENT कहता है कि ये सिंगल फिक्स टेम्परेचर बॉडी से हीट इंजन का ऑपरेट करना संभव नहीं है। अगर हीट इंजन ऑपरेट होगा तो इसके लिए कम से कम दो थर्मल रिजर्वायर चाहिए, क्योंकि यहाँ पर कुछ न कुछ अमाउंट ऑफ हीट यहाँ पर मस्ट बी रिजेक्टेड। अगर कुछ अमाउंट ऑफ हीट यहाँ रिजेक्ट हो रहा है तो उसके लिए कोई ना कोई यहाँ पर एक सिंक बॉडी चाहिए जो इस रिजेक्टेड हीट को यहाँ पर वो एब्जॉर्ब कर ले, है ना। तो इस तरह से यानी कि हीट रिजेक्शन मस्ट बी, मतलब डेफिनेटली यहाँ पर हीट रिजेक्शन होगा। Q2 कभी भी जीरो के बराबर या लेस नहीं हो सकता है, हमेशा ये जीरो से क्या होगा, बड़ा ही होगा। यानी कि मिनिमम हीट इंजन को दो थर्मल रिजर्वायर की जरूरत होगी, सोर्स और सिंक की, है ना। और ये कह रहा है कि अगर मान लेते हैं कि कोई थर्मल रिजर्वायर ऐसा है जिसका टेम्परेचर हमारा T1 जो फिक्स है और इसके बीच में हम लोग हीट इंजन लगा दिए, और जैसा कि हम बताएँ कि हीट इंजन ऑपरेट होने के लिए इसको दो टेम्परेचर बॉडी चाहिए, दो रिजर्वायर चाहिए, तब यहाँ से ये Q1 amount of heat लेगा और इसका सर्टेन पार्ट जो है हमारा वर्क में कन्वर्ट होगा और बाकी जो बचा पार्ट है वो हमारा रिजेक्ट होगा। तो ये हीट इंजन तब तक काम करेगा क्योंकि जब तक इसको हीट मिलते रहेगा तब तक ये चलेगा, और जब T1 और T2 का टेम्परेचर अगर बराबर हो जाता है, यानी कि थर्मल रिजर्वायर, क्योंकि इससे Q निकल रहा है तो T1 का अमाउंट कम होगा और T अगर इसमें रिजेक्ट होकर हीट आ रहा है तो इसका जो अमाउंट है यानी कितने हीट है टेम्परेचर राइज करेगा। तो इस तरह से जब अगर ये दोनों इक्वल हो जाता है, ये हम लोग किसी फाइनाइट बॉडी की बात कर रहे हैं कि अगर कोई फाइनाइट बॉडी का ये कंडीशन हो तो, तो फिर ये, जब तक ये टेम्परेचर इक्वलाइज ना हो जाएगा तब तक ये हमारा जो हीट इंजन है वो तब तक वर्क करते रहेगा। इक्वलाइज होने के बाद ये हीट इंजन जो है वो काम करना बंद कर देगा, है ना। तो ये था हमारा KELVIN PLANCK STATEMENT, ठीक है। उसी, इसी KELVIN PLANCK STATEMENT के आधार पर जो है वो हमारा एक डिवाइस बना है P M M two, perpetual motion machine of, इसको बोलते हैं perpetual motion machine of second kind है ना, ये हो गया। तो ये एक ऐसा मशीन है, ये एक ऐसा मशीन है जिसमें जो हंड्रेड परसेंट जो है सो हीट एनर्जी को, यानी कि यहाँ पर डब्लू नेट जो हो जाएगा, जैसे कि सपोज कि ये हमारा टी वन टेम्परेचर है, यहाँ से क्यू वन हीट लिया है ना, और यहाँ पर कोई हीट इंजन काम कर रहा है, यहाँ पे डब्लू नेट वर्क प्रोड्यूस कर रहा है। तो perpetual machine, perpetual motion machine एक ऐसा मशीन होता है जो यहाँ पर ही जो हीट रिजेक्शन है इसमें ज़ीरो होता है, यानी ये हीट इंजन जो है वो perpetual motion machine of second kind कहलाएगा जब इसमें जो हीट रिजेक्शन Q2 है वो ज़ीरो हो जाए, मतलब Q1 completely convert हो जाए वर्क नेट का, यानी कि द हीट इंजन वो produce net work in a complete cycle by exchanging heat with only one thermal energy reservoir. सिर्फ और सिर्फ ये एक ही थर्मल रिजर्वायर से हीट को एक्सचेंज करके ये काम कर रहा है, तो इसी हीट इंजन को हम लोग कहेंगे पी एम एम टू। तो अगर कोई ऐसा डिवाइस परफॉर्म करेगा तो इसका मतलब है कि ये डिवाइस जो है किसको वायोलेट करेगा, तो वायोलेट करेगा हमारा KELVIN PLANCK STATEMENT का। KELVIN PLANCK STATEMENT का ये क्या करेगा, वायोलेशन करेगा। इसीलिए हम लोग कहते हैं कि ये एक हाइपोथेटिकल मशीन है जो प्रैक्टिकली संभव नहीं है, यानी पी एम एम टू जो है ये क्या है, इम्पॉसिबल है, ये संभव नहीं है। तो इसीलिए इसका नाम क्या है, परपेचुअल मोशन मशीन और इसका नाम है, ठीक है, क्योंकि ये वायोलेट कर देता है किसको, केल्विन, क्योंकि KELVIN PLANCK STATEMENT बोला था कि कुछ ना कुछ हीट मस्ट बी रिजेक्टेड, reject होना ही चाहिए, अगर नहीं हो रहा है तो वो डिवाइस जो है पी एम एम टू हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम लोग जो है यहाँ पर थोड़ा सा हीट इंजन के बारे में चर्चा कर ले। जैसे, जैसा कि हम लोग बताएँ कि हीट इंजन क्या है। हीट इंजन एक ऐसा डिवाइस है जो हमारा साइक्लिकली वर्क करता है और वो हीट एनर्जी को वो ट्रांसफॉर्म करता है वर्क में, यानी कि मैकेनिकल वर्क में ये ट्रांसफॉर्म करता है, ठीक है। जैसे सपोज कि यहाँ पर एक क्या है, एक लेते हैं जैसे ये बॉयलर है, जैसे हम थर्मल पावर प्लांट का एग्जांपल लेते हैं, बॉयलर है, ठीक है। यहाँ से आ, फिर आगे ये हमारा क्या है, टरबाइन है, ये हमारा क्या है, टरबाइन है। यहाँ से फिर क्या है, ये, ये टरबाइन हो गया, ये कंडेंसर हो गया, और यहाँ से फिर जो है एक पंप हो गया और ये फिर वापस बॉयलर। हम देख रहे हैं कि यहाँ पर क्या है, बॉयलर में हम लोग क्या करते हैं, हीट एनर्जी की सप्लाई करते हैं, है ना, फ्यूल जलाते हैं, तब इसमें पानी गर्म होता है और वो बनता है H two O vapour steam, H two O steam बनता है वो, ठीक है। और वो स्टीम जा करके यहाँ पर टरबाइन में जो है सो वो एक्सपेंड करता है और यहाँ से हमको टरबाइन वर्क मिलता है, ठीक है। उसके बाद ये स्टीम यहाँ पर अपना हीट एनर्जी, जो इसके पास स्टीम है, स्टीम के पास जो थर्मल एनर्जी है, वो थर्मल एनर्जी यहाँ पर टरबाइन रोटर को मूव कराने के लिए, रोटेट कराने के लिए यूज होता है और वो हमें यहाँ से मैकेनिकल वर्क हमको सॉफ्ट वर्क मिलती है और यहाँ पर उसका हीट का क्या होता है, ड्रॉप होता है। उसके बाद जो है तो ये स्टीम जो है जब यहाँ टरबाइन से आउट होकर के कंडेंसर में आता है और कंडेंसर में यहाँ पर फिर वापस उस स्टीम का कुछ ना कुछ यहाँ से हीट बाहर रिजेक्ट होता है और यहाँ पर स्टीम कंडेंस होकर के फिर यहाँ पर क्या बन जाता है, वाटर बन जाता है लिक्विड फॉर्म में। और इस लिक्विड फॉर्म में यहाँ पर पंप जो है, ये पंप क्या करता है, पंप को चूंकि ये एक वर्क कंज्यूमिंग डिवाइस है, जब इस पर हम लोग कोई वर्क सप्लाई करते हैं, पंप वर्क देते हैं, तो ये पंप क्या करता है, इस वाटर को वापस खींच करके और यहाँ से सक करके अब बॉयलर में फिर से भेज देता है। तो हम देख रहे हैं कि सेम वाटर क्या हो रहा है, सर्कुलेट हो रहा है और हीट सप्लाई हम बॉयलर में दे रहे हैं और मैकेनिकल वर्क हमको टरबाइन से मिल रहा है और कंडेंसर में हीट रिजेक्ट हो रहा है क्योंकि स्टीम यहाँ के ठंडा हो रहा है तो इसका हीट एनर्जी यहाँ लॉस हो रहा है और पंप जो है सो इस वाटर को वापस बॉयलर में जब हम पंप वर्क करते हैं तो ये वापस क्या करता है, बॉयलर में भेज देता है। तो इस तरह से ये क्या हो गया, वाटर जहाँ से स्टार्ट हुआ था मूव करना वहीं पे वापस फिर पहुंच गया। तो ये एक क्या है, साइक्लिकली डिवाइस है, ये एक पूरा पूरा साइक्लिक प्लांट है। तो इसको एज ए हम लोग एक ब्लॉक डायग्राम में अगर हम लोग बात करें तो जैसे यहाँ पर बॉयलर है, बॉयलर से कहाँ गया था, टरबाइन में, टरबाइन से कहाँ आया था, कंडेंसर में, और कंडेंसर से फिर वापस चला गया पंप में, बीच में पंप आएगा, है ना, और फिर पंप से ये चला जाएगा बॉयलर में, यहाँ पंप है, तो ये हो गया। तो, तो यहाँ पर हम लोग क्या किए, बॉयलर में Q1 heat दिए, यहाँ पर हमको क्या है, आ, कोई एक थर्मल एनर्जी रिजर्वायर है, मान लेते हैं कि यहाँ पर कोई एक thermal energy T1 temperature पर है, इसको हम लोग यहाँ से Q1 heat supply दिए किसको, बॉयलर को, यहाँ पर फ्यूल जला करके Q1 हीट सप्लाई दिए बॉयलर को। टरबाइन से हमको क्या मिला, यहाँ पर डब्ल्यू टी मिला और सी जो है यहाँ पर कंडेंसर से हीट का रिजेक्शन हुआ Q2 एटमॉस्फेयर में। यहाँ एटमॉस्फेयर हमारा क्या है, सिंक है, और पंप में फिर हम लोग वापस वर्क दिए। तो अगर हमको यहाँ पर नेट वर्क कैलकुलेट करना होगा, नेट वर्क जो है हमको इस डिवाइस से जो मिली, ये Q2 जो है वो वापस कहाँ जा रहा है, यहाँ पर हम सिंक दे देते हैं T2 जो कि जनरली एटमॉस्फेयर होता है। तो नेट वर्क इसमें कितना हमको मिला, तो टरबाइन वर्क जो हमको पॉजिटिव वर्क है बाय द सिस्टम वो है, और पंप वर्क हमारा ऑन द सिस्टम है, ये एक निगेटिव वर्क है। तो W T minus W P, यही हमको क्या मिल गया, इस हीट इंजन से हमको एक नेट वर्क मिल गया। जबकि हमको यहाँ पर हीट का जो सप्लाई है वो हीट सप्लाई क्या है, Q1 है, क्योंकि हम यही Q1 हीट जो सिस्टम को, हीट इंजन को दे रहे हैं। तो अगर हम यहाँ से इफिशियंसी निकालें हीट इंजन का, तो हीट इंजन का इफिशियंसी क्या होगा, इसका होगा कि net work output of the cycle by total heat input to the cycle. कहने का मतलब हो गया कि इफिशियंसी होता है आउटपुट बाय इनपुट, तो जो हमको नेट वर्क आउटपुट मिला और जितना हम टोटल हीट इनपुट दिए, यही रेशियो क्या कहलाएगा, उसका इफिशियंसी कहलाएगा। तो यहाँ पर इफिशियंसी ऑफ हीट इंजन जो हो जाएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, W net by Q one, है ना। अगर हम लोग as a first law of thermodynamics को देखें, according to first law of TD, अगर हम एनर्जी कंजर्वेशन को देखें तो यहाँ पर जो हो जाएगा नेट हीट ट्रांसफर जो है वो हमारा नेट वर्क ट्रांसफर के बराबर हो जाएगा। नेट हीट ट्रांसफर Q1 जो हम सिस्टम में सप्लाई किए, तो जो सप्लाई किए इसको पॉजिटिव साइन लेते हैं, और सिस्टम से रिजेक्ट हुआ वो हमारा Q2 हो गया, तो Q1 माइनस Q2 ये हमारा नेट हीट सप्लाई हो गया, और हमारा नेट वर्क हमको जो मिला वो W T minus W P है ना। तो यहाँ से यही यही हो गया डब्लू नेट, तो डब्लू नेट बराबर कितना है Q one minus Q two, तो यहाँ पर इफिशियंसी जो हीट इंजन का हो जाएगा वो हो जाएगा Q one minus Q two by Q one, यानी इफिशियंसी ऑफ हीट इंजन जो हमको आ जाएगा वो आ जाएगा one minus Q two by Q one. यही हमारा क्या है, हीट इंजन का इफिशियंसी है। इसी को हम लोग थर्मल इफिशियंसी भी कहते हैं, थर्मल इफिशियंसी of heat engine cycle. तो ये हमारा क्या हो गया? थर्मल इफिशियंसी है ना? तो इस प्रकार से हम लोग जो है HEAT ENGINE का जो इफिशियंसी है, उसको हम लोग फाइंड करते हैं और हम लोग कोशिश करते हैं कि ये हमको इफिशियंसी जो है मैक्सिमम से मैक्सिमम मिले। तो किसी HEAT ENGINE का जो मैक्सिमम इफिशियंसी है, वो एक कार्नोट इफिशियंसी के बराबर हो सकता है, जिसको हम लोग फर्दर आगे फिर हम लोग पढ़ेंगे। बट ये हमारा जनरल इफिशियंसी है, एक प्रैक्टिकल डिवाइस जो HEAT ENGINE है, उसका अगर हमको ऐसे कहेगा निकालने के लिए इफिशियंसी तो one minus Q two by Q one. Q two क्या है? तो हीट रिजेक्टेड और क्यू वन जो है heat supply to the system. तो इस प्रकार से आ, हम लोग आज KELVIN PLANCK STATEMENT, HEAT ENGINE ये सब देखें, है ना। इसमें अगर कोई डाउट हो तो हमें कमेंट करें। Thank you.